Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies cardigan, कोटी, गर्ल्स स्वेटर, लॉन्ग स्वेटर, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, Cap आदि में बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का बैक साइड। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने, यानी कि हमने छः के जोड़े के हिसाब से फंदे डालने हैं और प्लस हमने चार फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है, दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए, पहला फंदा छोड़ के देखिए, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। यही छह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। धागा पीछे, दो फंदे सीधे आएंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आएंगे, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, लास्ट में देखिए दो फंदे सीधे और लास्ट वाला फंदा भी सीधा आ जाएगा। ये देखिए, फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदे उल्टे आए हैं वो रॉन्ग साइड से सीधे आएंगे और फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदे सीधे आए हैं वो रॉन्ग साइड से उल्टे आएंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, लास्ट के फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए, ये रॉन्ग साइड से पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, थर्ड रो को भी हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। दो फंदे सीधे और चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे और चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट के फंदे सीधे। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, लास्ट के फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा इन दो फंदों में पैटर्न आएगा, तो पहला फंदा आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है इसके ऐसे चेन में आएंगे। फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे और फोर्थ होल में हमने ऐसे सिलाई डालनी है और एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके से और इसको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए जो फंदा बनाया हमने और एक फंदा जो पहले से सिलाई में है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा और बनाएंगे मीडियम लूज और इसको भी लेफ्ट नीडल में ऐसे शिफ्ट करेंगे। फिर इन देखिए ये जो फंदा बनाया है और जो एक फंदा पहले से सिलाई में है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। ऐसे बैक साइड की तरफ से हमने सिलाई डालनी है और दो का एक करना है इस तरीके से। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा पीछे, नेक्स्ट पैटर्न आ जाएगा। एक फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड होल छोड़ेंगे और फोर्थ होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, इसको ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक पहले से है जो, दो का एक करेंगे, ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे, फिर इस फंदे को ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे। अब देखिए एक्स्ट्रा फंदा और ये वाला फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेना, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे। फिर नेक्स्ट पैटर्न आएगा, तो एक फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड होल छोड़ेंगे और फोर्थ होल में सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, फिर इस फंदे को ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और दो फंदे एक साथ बुनेंगे, एक एक्स्ट्रा और एक पहले से है जो फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनना है, दो का एक करेंगे। उसी होल में फिर सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, फिर इसको लेफ्ट नीडल में ऐसे शिफ्ट करेंगे, एक्स्ट्रा फंदा और ये जो नेक्स्ट फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालते हुए, ये देखिए। फिर दो फंदे सॉरी चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, नेक्स्ट पैटर्न आएगा, फोर्थ होल में सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा, फिर इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, फिर उसी होल में सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, फिर इसको लेफ्ट नीडल में डालेंगे, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो, सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने ट्विस्ट करने हैं, ये जो पहला फंदा है पीछे जाएगा और पीछे के दो फंदे आगे आएंगे, तो ऐसे बैक साइड की तरफ से पीछे के दो फंदे ऐसे राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से इसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे इस तरीके से, ये देखिए। अब इन दोनों फंदों को एक एक करके इस तरीके से सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। फिर नेक्स्ट देखिए आगे के दो फंदे पीछे जाएंगे, पीछे का एक फंदा आगे आएगा, तो आगे की साइड से देखिए इस तरीके से हमने इस फंदे को उठा लेना है, आगे के फंदे स्लिप करेंगे और ऐसे बैक साइड की तरफ से इनको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। इस तरीके से हमने इन फंदों को ट्विस्ट करना है। एक फंदा उल्टा आ जाएगा और देखिए ये दो फंदे सीधे आ जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा पैटर्न आने लग जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट फंदे भी ट्विस्ट होंगे, आगे का फंदा पीछे जाएगा, पीछे के दो फंदे आगे। तो देखिए ऐसे ये बैक साइड की तरफ से इन दोनों फंदों को राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे और आगे की साइड से इसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। फिर इन दो फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे दो फंदों को। ये देखिए फिर एक फंदा उल्टा। फिर नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे तो आगे की साइड से तीसरे नंबर का फंदा उठा लेंगे, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक साइड की तरफ से इनको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। ये देखिए तो एक फंदा उल्टा, ये देखिए दो फंदे सीधे। फिर नेक्स्ट फंदे भी ट्विस्ट होंगे तो देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से देखिए ये दो फंदे उठा लेने हैं पीछे के, आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे और इसको आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे इस तरीके से। फिर देखिए दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। फिर नेक्स्ट देखिए यही प्रोसेस रिपीट होगा। आगे की साइड से देखिए तीसरे नंबर का फंदा उठाएंगे, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे, इनको बैक साइड की तरफ से उठाएंगे। फिर देखिए ये एक फंदा उल्टा आ जाएगा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये देखिए दो फंदे सीधे, धागा पीछे ही रहेगा। लास्ट में देखिए ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो में देखिए जो फंदे उल्टे होंगे उनको हम उल्टा बुनेंगे और जो फंदे सीधे होंगे उनको सीधा बुनेंगे। तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे आएंगे, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे लास्ट में सीधे आ जाएंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में भी हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। पहला फंदा उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट में देखिए तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से टेंथ रो। टेंथ रो में भी देखिए जो फंदे सीधे होंगे उनको हमने सीधा बुनना है और जो फंदे उल्टे होंगे उनको हम उल्टा बुनेंगे। तो स्टार्टिंग में तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर चार फंदे सीधे आ जाएंगे, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, तीन फंदे लास्ट में सीधे, एक फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए इलेवेंथ रो। अब इलेवेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए इन दो सीधे फंदों में हमारा पैटर्न आएगा, तो एक फंदा आगे करेंगे और ऐसे चेन में आएंगे। तो देखिए फोर्थ होल में हम ऐसे सिलाई डालेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे। ये एक्स्ट्रा फंदा बनाया, इसको लेफ्ट नीडल में ऐसे शिफ्ट करेंगे। फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और ये दो का एक। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, फिर इस फंदे को ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर दोनों को एक साथ बुनेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक नेक्स्ट वाला फंदा, दो का एक करेंगे। इस तरीके से धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, नेक्स्ट पैटर्न आएगा, ऐसे फोर्थ होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इसको ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर देखिए इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, दो का एक, फिर उसी होल में हमने सिलाई डालनी है इस तरीके से। और ये देखिए फिर दो का एक करेंगे, चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे। नेक्स्ट हमारा पैटर्न आएगा, फोर्थ होल में सिलाई डालेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे। फिर देखिए इस फंदे को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा, दो का एक करेंगे। फिर उसी होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर इसको लेफ्ट नीडल में डालेंगे, एक्स्ट्रा फंदा बुना हुआ फंदा, इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे। धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए आगे के दो फंदे पीछे जाएंगे, पीछे का एक फंदा आगे। तो आगे की साइड से देखिए तीसरे नंबर का फंदा राइट नीडल में उठाएंगे, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे, इनको बैक साइड से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। अब देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए आगे का फंदा पीछे और पीछे के दो फंदे आगे, तो आगे की साइड से। अब नेक्स्ट देखिए आगे का फंदा पीछे जाएगा, पीछे के दो फंदे आगे। तो देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से इन दोनों को फंदों को राइट नीडल में उठाएंगे, आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे, इसको आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे। फिर इन दोनों फंदों को देखिए एक एक करके सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए पीछे का फंदा आगे, आगे के दो फंदे पीछे। तो देखिए आगे की साइड से हमने तीसरे नंबर का फंदा राइट नीडल में उठाना है, आगे के फंदे स्लिप करेंगे, इनको बैक साइड से लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे। तो एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए आगे का फंदा पीछे, पीछे के दो फंदे आगे। तो बैक साइड की तरफ से दो फंदे उठा लेंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से उसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। फिर हमने दो फंदे एक एक करके सीधे बुनने हैं, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए ये देखिए तीसरे नंबर का फंदा उठा लेंगे, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे। इस तरीके से हमने इन फंदों को ट्विस्ट करना है। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। फिर नेक्स्ट देखिए पीछे के दो फंदे आगे आएंगे, आगे का फंदा पीछे जाएगा इस तरीके से। फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा भी उल्टा आ जाएगा, लास्ट का फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो। अब थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्टीन रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। यही बारह सिलाइयों का पैटर्न हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.